गाइस शॉर्ट्स में तो आपने देखा ही होगा कि मैंने इस प्लांट के साथ क्या किया। दरअसल ये व्हाइट पिलर बनवाने के बाद जल्दबाजी में मैंने इस गमले को ऊपर रख दिया था। तो आज मैं इस गमले को हॉट बनाकर वापस इसे यहाँ पे रखूंगा। ये zonado का प्लांट है और वो जंगली जानवर इसी के दूसरे गमले में निकला था। आज मैं वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये zonado का प्लांट लगभग आठ सालों से मेरे पास है। इतना टाइम तो आजकल के गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिलेशनशिप भी नहीं टिकते हैं। ये गमला मैंने चार पाँच साल पहले बनाया था। zonado को आप कभी भी लंबे गहराई वाले गमलों में ना लगाएं, क्योंकि इसके रूट्स इतने तेजी से ग्रो होते हैं कि सिर्फ चंद महीनों में पूरे गमले को जकड़ लेते हैं और अंततः गमले का विनाश निश्चित होता है। हिंदी भी कितना मस्त है मेरा, कसम से कभी कभी लगता है कि ऊपर वाले ने सौ डेढ़ सौ लोगों का टैलेंट अकेले मुझ में भर दिया है। मैं मिट्टी भी छू दूं तो सोना बन जाता है और एक मेरे फ्रेंड्स हैं, ये सोना भी छू दें तो पॉटी बन जाता है। धरती के बोझ हैं सबके सब। zonado का प्लांट कभी भी अपने पत्ते नहीं गिराता, इनमें अलग ही एटीट्यूड है। इन्हें एक आदमी चाहिए जो इनके बूढ़े पत्तों को इस तरह से निकाले। देखिए कैसे हंस रहा है, कह रहा है भाई धीरे धीरे कर, गुदगुदी हो रही है। इतने लेजी plants तो मैंने आज तक नहीं देखे थे जो खुद के अपने पत्ते भी नहीं गिराता हो। इनके फूफा का गुलाम हूँ मैं। भाई की शादी ना होती तो मैं तुम लोगों को यूं ही छोड़ देता। ज्यादा एटीट्यूड मुझे पसंद नहीं। गाइस अगर आप नए गार्डनर हैं तो इस प्लांट को जरूर लगाएं, ये बहुत हार्डी होता है। इसे आउटडोर इंडोर दोनों रख सकते हैं और ये बहुत तेजी से ग्रो होता है। दूसरी बात की ये आपके garden को एक अलग ही लुक देता है। इस प्लांट को आप अपने garden में जिस भी कॉर्नर में रख देते हैं वो कॉर्नर ही मल्लिका शेरावत जितना हॉट हो जाता है। इन सूखे पत्तों को कंपोस्टिंग में यूज करूंगा। अब ये एक दूसरा वाला गमला है, वो जंगली जानवर इसी के अंदर है, वो भी एक नहीं दो तीन। मुझे पता नहीं था कि इसमें क्या है, इसीलिए इतने प्यार से उठाकर ले जा रहा हूँ। ये पहले वाले गमले से ज्यादा घना है और इसी का फायदा उठाकर कुछ जंगली जानवर मेरे प्लांट में पार्टी कर रहे थे। इसके रूट्स वाकई बहुत बुरे होते हैं, गमले को पूरी तरह से जकड़ लेते हैं। इसे निकालने के लिए मुझे दोनों हाथ और एक पैर का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। ये गमला मैंने खुद बनाया था, इसीलिए इतना स्ट्रॉन्ग है, वरना बाजार वाले गमले तो अब तक टूट चुके होते। कसम से जो भी जानवर इस प्लांट के अंदर हैं उनको तो फेफड़े में हार्ट अटैक आया होगा। सोच रहे होंगे अचानक से हमारा क्लब हिल डुल कैसे रहा है। आप इस गमले पे ये पिंक स्टोन देख रहे हैं, ये उम्र में मुझसे भी बड़ा है। एक्चुअली ये अम्मी के इयरिंग का टूटा हुआ हिस्सा है, जिसे अम्मी ने अपनी शादी से पहले खरीदा था, स्कूल टाइम या कॉलेज टाइम पे। इसे मैंने गमले पे चिपका दिया है। चलो अब इस भाई साहब को भी थोड़ा साफ कर देते हैं। अभी अभी मेरे दिमाग में ये बात आया कि काश कोई ऐसा भी सैलून होता जहाँ plants के इस तरह से हेयर कटिंग होते, तो मैं इन्हें वहीं लेकर चला जाता। अब बारी है उस जंगली जानवर से मुलाकात की। जैसे ही मैंने रियलाइज किया कि इस प्लांट के अंदर कुछ है, मेरे फेफड़े फड़क गए। तो चलिए देखते हैं क्या है। अपनी सेफ्टी का ख्याल रखते हुए मैंने इस आयरन रड का इस्तेमाल किया है। कसम से यही अगर कोई टीवी सीरियल का सीन होता तो अब तक धूम तनाना धूम तनाना बज रहा होता और एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता और लास्ट में डायलॉग ये होता, तो क्या था इस प्लांट में, कोई इच्छाधारी नागिन या फिर कुछ और? क्या बच पाएगा शहबाज इस जानवर के वार से? देखिए अगला एपिसोड फलाने टीवी पे। पर डोंट वरी गाइस, मैं आपको इसी एपिसोड में बता देता हूँ कि इसमें क्या है। इसमें था गिरगिट जो निकलकर उस तरफ भाग गया। मुझे लगा सिर्फ यही एक होगा, इसलिए मैं वापस काम पर लग गया। पर इस प्लांट के अंदर गिरगिटों की एक पूरी कॉलोनी हुक्का पी रहे थे। एक गिरगिटनी तो एकदम शर्मा कर भागी, कह रही थी कितना जालिम दुनिया है, अपने हस्बैंड से दस मिनट अकेले में बात भी नहीं करने देते। शर्माने से याद आया, लोगों की तारीफ करो तो वो शर्मा जाते हैं और कोई मेरी तारीफ करे तो मुझे यकीन ही नहीं होता है। अच्छा एक बात और, आप सबने अपने आसपास दो चार ऐसे लोगों को जरूर देखा होगा जिनको दूसरों की लाइफ में झांकने का बड़ा शौक होता है, किनकी लाइफ में क्या चल रहा है उन्हें जानना होता है। अगर आप लोगों को भी किसी इंसान की लाइफ की सारी समस्याओं को जानना है तो आप उन्हें दो चार हजार उधार दे दें, फिर कसम से आपको कुछ भी जानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो खुद आपको अपने प्रॉब्लम्स के बारे में बताने लगेंगे। जब भी आप उनसे अपने पैसे मांगोगे तब वो आपको अपनी सारी समस्याएं बताएंगे। बड़ा अच्छा आइडिया है, ट्राई करके देखिएगा। चलिए पौधे की साफ सफाई तो हो गई, तो फिलहाल इन्हें यहाँ पर रख देते हैं। साफ करने के बाद ये और भी ज्यादा हॉट दिखने लगे हैं। अब इनके सूखे पत्तों को और यहाँ फैली मिट्टी को उठा लेते हैं। zonado के पत्तों में चाकू जैसी धार होती है। अभी ये तो फिर भी विंटर है, अभी तो फिर भी विंटर है। गर्मियों में अगर इसके पत्ते हाथ में लग जाएं तो बवाल कर देते हैं। साफ सफाई बहुत जरूरी होती है। अब इन गमलों को पेंट करके इनमें वापस से zonado का घर बसाऊंगा। एक बात और, एक कमेंट बार बार आता है कि आप पैरों में चप्पल पहनकर gardening किया करें। एक्चुअली गाइस, मेरे घर के बड़े अलग कायदे कानून हैं। हम सबके चप्पल फर्स्ट फ्लोर के चौताल पर ही उतर जाते हैं। ये सेकंड फ्लोर है, सिर्फ हम ग्राउंड फ्लोर पर ही चप्पल पहनते हैं। दूसरी बात ये कि छत पर अभी कंस्ट्रक्शन का थोड़ा काम बचा हुआ है, इसीलिए फ्लोर इतना गंदा है। अदरवाइज हम छत के फ्लोर को भी धोते रहते हैं। सुबह से उठकर इतना काम ही कर पाया और दुकान जाने का वक्त हो गया। जाते जाते मैं आप लोगों को बोगनवेलिया दिखा देता हूँ। अभी हाल ही में इसके फ्लावर खत्म हुए थे और वापस से आ गए। कसम से दिल जीता हुआ है इसने मेरा। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि हमारे बोगनवेलिया के plants में फ्लावर नहीं आ रहे हैं, इन पे एक वीडियो बना दीजिए। तो गाइस थोड़ा सब्र रखें, मुझे वक्त दें। अकेले दुकान देखना, gardening करना, वीडियो शूट करना, दो दो यूट्यूब चैनल मेंटेन करना आसान नहीं होता है। एक वीडियो को पूरी तरह कंप्लीट करने में हफ्तों लग जाते हैं। चलिए अब जल्दी से दूसरा दिन लेकर आते हैं। आज मैं zonado को वापस उसके गमले में शिफ्ट करने वाला हूँ एक महीने बाद। जी हाँ दोस्तों, मैं इतना बिजी था कि फाइनली एक महीने बाद मैं अपने अधूरे काम को पूरा करने जा रहा हूँ। बाथरूम में टाइल्स लग रहा है, इसलिए वापस से कुछ मिस्त्री घर पर आए हैं। इन लोगों ने zonado को रेत में दबा दिया है, तो zonado को रेत से रेस्क्यू करते हैं। लगभग एक महीने ये प्लांट बिना गमलों के आराम से था। आज मैं इसे खुश करने वाला हूँ, इसकी पूरी काया ही बदल दूंगा। काम मेहनत वाला है। ये गमला उसी का है, मैंने इसे पेंट कर दिया है और ये भी एकदम मेरे तरह हॉट लग रहा है। आज मैं इस प्लांट के सारे रूट्स काट कर नए सोइल मिक्सचर में इसे वापस आबाद करने वाला हूँ। काम आसान नहीं है, पर मैं आप लोग जितना कोढ़िया नहीं हूँ। ये काम करने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, क्योंकि व्हाइट पिलर मैंने स्पेशली इसी प्लांट के लिए बनवाया था। तो मैं देखने को उत्सुक हूँ कि ये गमला इस प्लांट के साथ उस पिलर पर कैसा दिखता है। ठंड काफी बढ़ गई है। एक तो मैं और मेरा गाँव पहले ही इतना खूबसूरत थे, इस पर से कोहरे की वजह से मैं और मेरा गाँव वापस और हसीन हो गए हैं। कसम से सुबह उठो तो एकदम कश्मीर वाली फीलिंग आती है। जब दिसंबर था तो सब उसे बुरा कह रहे थे, माना कि दिसंबर नहाने नहीं देता था, पर ये जनवरी तो मुंह भी नहीं धोने देता। सिवली वाले तो बाथरूम से आकर हाथ पैर भी नहीं धोते। वैसे विंटर में मुर्गियों पर बड़ा अत्याचार होता है। एक तो ठंड से बेचारी ठिठुर रही होती हैं, ऊपर से उनके मालिक उन पर प्रेशर डालते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा अंडे दें। साकिब भाई तो विंटर में अपनी मुर्गियों पर और ज्यादा अत्याचार करते हैं, रोज बंदूक लेके पूरे फॉर्म में एक बार घूम जाते हैं। भाई का खौफ है मुर्गियों में, और अगर बंदूक से भी काम ना चला तो साकिब भाई का एक ही डायलॉग काफी है, हमको पहचाना हा कि ना पहचाना हा, बस इतना ही काफी है। मुर्गियां डर से अपने कैपेसिटी से भी ज्यादा अंडे दे देती हैं। लेटेस्ट अंडों के लिए साकिब भाई से संपर्क करें। सच में विंटर में अंडे बहुत जरूरी होते हैं, पर इतने भी जरूरी नहीं होते हैं कि मुर्गियों के साथ वैसा सलूक किया जाए जैसा मेरी अम्मी ने किया। कल अम्मी ने घर की तीन मुर्गियों को घर से बाहर निकाल दिया और गुस्से में मुर्गियों से कह रही थी, निकल जा मेरे घर से, जब तुम लोग अंडे ही नहीं दोगी तो ऐसी मुर्गियों के लिए मेरे घर पे कोई जगह नहीं। इस पर एक मुर्गी अम्मी के पैर पर गिरकर गिड़गिड़ाने लगती है और कहती है, ऐसा ना कीजिए मालकिन, कल ही तो मैंने अपने हिस्से के दस अंडे कंप्लीट किए थे, मुझे एक हफ़्ते की मोहलत दे दीजिए, दो चार दिन कुड़कुड़ तो करने दीजिए, मैं फिर से अंडे देना शुरू कर दूँगी। मुर्गियाँ लाख रोई गिड़गिड़ाई, पर अम्मी ने उनकी एक न सुनी। मुर्गियों को डांटकर अम्मी जैसे ही पीछे मुड़ी, पीछे मैं खड़ा था। कसम से अम्मी ने मुझे ऐसी अजीब नज़रों से देखा कि मेरी आत्मा काँप उठी। मुझे लगा कि अब अम्मी भी मुझसे यही कहेंगी कि अगर तुझे भी इस घर में रहना है तो तुझे भी अंडे देने होंगे। अम्मी के जाने के बाद मैं उन मुर्गियों के पास गया और उन्हें सौ सौ रुपए का नोट दिया और कहा कि रोज दुकान से एक एक अंडे लाकर दरबे में रख दिया करो, अम्मी को लगेगा तुमने दिए हैं। मेरे इस आइडिया को सुनकर एक मुर्गी हँसते हुए बोली, कसम से बवाल हो तुम, इतना दिमाग कहाँ से आता है। मुझे पता है कि कमेंट में आप लोग ये जरूर पूछेंगे कि गमले में सबसे पहले नीचे में तुमने क्या डाला। तो गाइज ये बोगनविलिया के सूखे हुए flowers थे। दरअसल एक दिन इधर अच्छी खासी बारिश हो गई थी जिससे बोगनविलिया के 80% flowers गिर गए थे, तो मैंने उन्हें कलेक्ट कर लिया था। सोइल मिक्सचर भी काफी अच्छा है, तो zonado की तो बल्ले बल्ले हो गई। जब मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था तो मेरा ये गमला यहीं पर रखा होता था। लगभग तीन साल से ये यहीं पर रखा हुआ था, पर ये कभी भी नहीं गिरा। तीन साल में कई बार भयानक तूफान भी आए, मेरे दूसरे जगह रखे हुए कई गमले गिरकर टूटे, पर ये वाला यहाँ पर से कभी भी नहीं गिरा। गमले के ना गिरने की मुख्य वजह थी इस गमले का शेप। जी हाँ, अगर आप काफी वक्त से gardening कर रहे हैं तो आपने ये नोटिस किया होगा कि लंबे आकार वाले गमले ही जल्दी गिरकर टूटते हैं। इस तरह के चपटे आकार के गमले भारी से भारी तूफान को भी झेल लेते हैं। अब बारी है इस zonado को ठिकाने लगाने की। इसके लिए मैंने कुछ अलग ही सोचा है। इसके मैं सारे रूट्स काट दूंगा क्योंकि इस plants ने अलग तरीके से रूट्स ग्रो कर लिया है। zonado का एक और गमला मेरे पास है जिसमें सिर्फ दो plants हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि इन zonado को भी मैं उनमें ही एडजस्ट कर दूंगा, क्योंकि मेरे घर वालों का कहना है कि अगर शादी में तुम्हारे गमले रास्ते में आए तो तुम और तुम्हारे गमले दोनों एक साथ इस घर से फेंक दिए जाओगे। कसम से गाइस, मेरे घर वाले मुझे बहुत सताते हैं। दो दिन पहले मैं बैठा बैठा एक केजी काजू खा गया था। गाइस, सिर्फ एक केजी काजू, सिर्फ एक केजी काजू के लिए इन लोगों ने मुझे तीन दिन तक स्टोर रूम में बंद कर दिया। फिर क्या, तीन दिनों में मैंने स्टोर रूम का आधा अनाज खत्म कर दिया। जैसे ही मेरे घर वालों ने ये रियलाइज किया कि उन लोगों ने गलती से मुझे स्टोर रूम में बंद कर दिया है तो वो भागे भागे आए। पर अब क्या, अब तक काफी लेट हो चुकी। दस बोरी चावल में से छह बोरी तो मैं खा चुका था। एक दिन और ये लोग मुझे स्टोर रूम में छोड़ देते तो ये चार बोरी भी खत्म थे। कसम से तीन दिनों में तेरह केजी वजन बढ़ाया है मैंने। मुझे स्टोर रूम में बंद करना भारी पड़ गया इन लोगों को। इन सारे जोनाडोज को मैंने अलग अलग कर दिया है। अभी तो नहीं, पर फ्यूचर में मैंने सोचा है कि जोनाडोज को उल्टा करके as a hanging plant hang करूंगा। पता है ग्यारह साल से मैं gardening कर रहा हूँ। इन ग्यारह सालों में मैंने ग्यारह सौ एक्सपेरिमेंट किए होंगे, पर आप लोग तब अनलकी थे जो मेरा यूट्यूब चैनल नहीं था, वरना अब तक आप सब भी मुझे देख देख कर थोड़े बहुत टैलेंटेड तो हो ही जाते। So sad for you guys. चलिए अब zonado के लिए गमले लेकर आते हैं। अभी याद आया, पिछले वीडियो में किसी ने कमेंट किया था कि आपका garden और आपका छत बहुत गंदा होता है। तो गाइज मेरे घर पर काम लगा हुआ है। ओ गाइज सुन रहे हैं आप सब, मेरे घर पर काम लगा हुआ है। हेलो सुन रहे हैं ना?
मेरे घर पर काम लगा हुआ है तो बार बार ये मैसेज ना करें। कसम से गमले उठा उठा कर मैं टेढ़ा होता जा रहा हूँ। मुझे याद है, इस गमले की मिट्टी मैंने बहुत अच्छे से बनाया था। अच्छी मिट्टी का सबूत आप अभी देख लेंगे। देखिए, मैं इसे इस तरह से पटक रहा हूँ। इसमें जरा भी मिट्टी इसके रूट से नहीं चिपकी थी। बिना किसी मेहनत के सारी मिट्टी निकल गई। plants के पत्ते बता रहे हैं कि मिट्टी की गुणवत्ता कितनी अच्छी थी। ध्यान से देखिए, मैंने पहले जो दो plants निकाले, उनके पत्ते के कोर सूखे हैं, जबकि इस वाले में अच्छी मिट्टी की वजह से सारे पत्ते हेल्दी हैं, एक भी सूखा हुआ नहीं है। अब मैं ये बता देता हूँ कि इस मिट्टी में ऐसा क्या था। मैं बहुत बिजी रहता हूँ, इसलिए मेरे पास टाइम नहीं होता कि मैं गोबर को सड़ा गलाकर खाद बनाकर इसे मिट्टी में मिक्स करूँ। इसलिए मैं 20-25 दिन पुराने गोबर को भी चूर कर सोइल मिक्सर में डाल देता हूँ, जो कि उतना अच्छा सोइल मिक्सचर नहीं बनाता है। गोबर जितना पुराना होगा उसकी एज ए फर्टिलाइजर वाली क्वालिटीज उतनी अच्छी होगी। वक्त न होने की वजह से मैं क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज कर लेता हूँ, पर अगर आप सबके पास वक्त हो तो आप गोबर को सड़ा गला कर यूज करें, मतलब गोबर को कहीं पर भी रखकर आठ दस महीने के लिए पुराना होने के लिए छोड़ दें। लकली मुझे इस गमले के लिए पुराना गोबर मिल गया था। इसके पीछे की एक कहानी है, मुझे पता है आपको जानना है कि इसके पीछे की कहानी क्या है, तो सुनिए। मैं रोज जब दुकान पर जा रहा होता हूँ, शहर जाने के रास्ते में एक छोटा सा गाँव मिलता है। वहाँ के ज्यादातर लोगों के घर पर गाय बैल होते हैं और उनके पास नए पुराने लेटेस्ट हर तरह के गोबर भी होते हैं। तो रोड साइड पर पुराने गोबर का पहाड़ बना हुआ था। मैं सालों से इस गोबर पर नजर गड़ाए हुआ था। एक दिन मैं सुबह सुबह पापा की साइकिल और बोरी लेकर पहुंच गया। वहाँ फिर मैंने सोचा कि किसी का तो होगा, बिना पूछे ली गई चीज चोरी कहलाती है, चाहे वो किसी का कचरा ही क्यों ना हो। तो ऊपर जाकर मुझे पिटाना ना पड़े, इसलिए अच्छे संस्कारी बच्चे की तरह गोबर के ढेर के पास ही खड़ा हो गया, क्योंकि गोबर के ढेर के जस्ट सामने वाले घर का दरवाजा बंद था, क्योंकि मैं एकदम अर्ली मॉर्निंग पहुंच गया था। मैं गोबर की ढेर के पास खड़ा यही सोच रहा था कि क्या इत्तेफाक है, एक हीरा गोबर की ढेर के पास खड़ा है। जिंदगी में कैसे कैसे दिन आ जाते हैं। इससे पहले कि मैं और गहरी सोच में डूबता, सामने वाले घर का दरवाजा खुलता है और एक खड़ूस सी आंटी घर से बाहर आती है। मैं उनके पास जाकर बड़ी ही विनम्रता से कहता हूँ, फिर ये सुदर्शनी आंटी, अगर आपकी आज्ञा हो तो क्या मैं थोड़ा सा गोबर ले लूँ? वो आंटी बड़े ही रूडली कहती है, ले लो ले लो। मैं खुश हो गया, लेकिन जैसे ही मैंने दो तीन केजी गोबर लिया, उन्होंने मुझे मना कर दिया कि अब बस हो गया, जबकि आज तक उस गोबर को वहीं पड़ा देख रहा हूँ मैं, एक साल हो गया है। दूसरी बात, जिनके पास जानवर होता है उनके लिए गोबर की कोई कीमत नहीं होती, पर उन्होंने मुझे नहीं दिया। कसम से मन तो किया कि डस लूँ उन्हें, पर फिर छोड़ दिया। तो यही कहानी थी। इसी तरह से मुझे दो तीन केजी पुराना गोबर मिल गया था, जिसे मैंने इस प्लांट के सोइल मिक्सचर में डाला था, इसलिए इसकी मिट्टी इतनी अच्छी थी। तो आपने देखा कि मैंने अपने गमलों को कहाँ रखा था। एक्चुअली मुझे डर था कि गमला वहाँ से गिर ना जाए, और वैसे भी मैंने उसे व्हाइट पिलर के लिए ही तैयार किया था। मैंने सोचा है कि नेक्स्ट टाइम जब मेरे घर पे लोहे वाले मिस्त्री आएंगे तो मैं यहाँ पर स्टैंड टाइप का बना लूंगा, ताकि वहाँ पर भी मैं गमले रख सकूं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मेरा मुंह ना देखें, चुपचाप से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फटाक से वीडियो को लाइक ठोकें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठंड से बचें।